सारे लोग आईपीएल में फंसे हुए हैं, आईपीएल में हाई कंपटीशन में खेल रहे हैं और लॉस में भी जा रहे हैं दोस्तों। लिटरली मैं आपको बताऊं तो दोस्तों आईपीएल में भी काफ़ी समय से खेल रहा था, लेकिन मुझे अब इतना प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है। ग्रैंड लीग में आपको बताऊं दोस्तों तो इतनी अच्छी रैंक नहीं लग पा रही है। रीज़न क्या है, आईपीएल में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है दोस्तों और लगभग सभी के बारे में सभी प्लेयरों को पता है दोस्तों कि हर यूज़र को पता है कि कौन सा प्लेयर कैसे खेलेगा, किस ऑर्डर पे खेलेगा और कितने के ओवर बॉलिंग करेगा, किसी का बैटिंग करने वाला है। सो इसलिए बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, इसलिए मैं आईपीएल वगैरह को अब थोड़ा सा ड्रॉप कर रहा हूँ, उससे रेस्ट लेके दोस्तों जो डोमेस्टिक मैचेस हैं उनको कवर कर रहा हूँ दोस्तों। पहला वाला मैच देखोगे दोस्तों, ये इनका पहला मैच है सीरीज का और ये मैच ग्रैंड लीग के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब जो लोग वीडियो देख रहे हैं दोस्तों या फिर जो पहले से ही वीडियो देखते हैं उनको पता ही है कि अपने डोमेस्टिक मैचेस कितने बढ़िया जा रहे हैं और कितनी अच्छी अपनी विनिंग भी रह रही है। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा सात ऐसे प्लेयर मैंने निकाले हैं जो कि दोस्तों बहुत ही कम सिलेक्टेड, मतलब मान के चलो पाँच परसेंट से भी कम लोगों ने ले रखा है। और दोस्तों उनमें से एक प्लेयर तो ऐसी है जिसका पर्सनल सिलेक्शन चार परसेंट है, लेकिन वो प्लेयर हाईएस्ट विकेट टेकर रही थी पिछले साल की। कौन सी प्लेयर है इस वीडियो में आपको पता पड़ेगा, वीडियो को स्किप मत करना दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो दोस्तों काफ़ी कम लोगों के पास पहुंचने वाला है और जिन जिन के पास भी पहुंचने वाला है वो लकी रहने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको ऐसी डिटेल बताऊंगा ताकि आप इसमें ग्रैंड लीग अच्छी विन कर सको। मैंने ऑलरेडी दोस्तों अपनी टीमों से ज्वाइन कर लिए, बीस टीम बना चुका हूँ, जो बड़ी लीग बनती है उन सभी को ज्वाइन कर लिया और आगे वाली जितनी भी लीग आने वाली है इस मैच में ग्रैंड लीग की सभी को मैं ज्वाइन करने वाला हूँ। चाहो तो देख सकते हो मेरा ड्रीम इलेवन को अगर आपने फॉलो करा होगा तो आपको दिख ही रहा होगा। दोस्तों ये मैच को मैं भी ग्रैंड लीग को आप ज़्यादा टारगेट करना है, स्मॉल लीग में थोड़ा सा कम इन्वेस्ट कर सकते हो क्योंकि वुमेंस के मैचेस में जनरली कंपटीशन थोड़ा सा हाई रहता है दोस्तों, ठीक है। बाकी इस वीडियो को अगर आप कंप्लीट देखोगे डेफिनेटली आपको एक हाई कॉन्फिडेंस आएगा और जीएल में आप मल्टीपल टीम बना के अच्छा विन कर सकते हो। इसके पहले दोस्तों आज के जो दो मैच थे उनके भी मैंने जीएल वीडियो डाले थे और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्रिडिक्शन गया। उसमें भी मैंने आपको कुछ ऐसे डिफरेंशियल प्लेयर बताए थे जिनका पर्सनल सिलेक्शन एक परसेंट भी नहीं था और वो दो दो विकेट लेके जा रहे हैं इनिशियल में ही। कौन से प्लेयर थे अगर आपको वीडियो देखा होगा तो आपको भी इसके बारे में पता होगा दोस्तों। इस वीडियो में भी आपको कुछ ऐसी टिप्स वगैरह देने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, पूरा ज़रूर देख लेना। ये दोस्तों दोनों टीमों के मैचेस होने वाले हैं। पिछले साल के परफॉर्मेंस देखोगे सनराइजर ने छः मैचों में छः के छः मैच हारे थे दोस्तों और चौथे रैंक पे चल रही थी। टोटल आठ टीमों थी, लेकिन बी ग्रुप में ये चौथे नंबर पे चल रही थी और वहीं इनके ग्रुप में ही बी ग्रुप में दोस्तों दूसरे नंबर पर थी स्पार्क्स वुमेन। छः मैच में चार जीते थे, दो मैच इन्होंने हारे थे। मैच जो खेला जाने वाला है कंट्री ग्राउंड चेम्सफोर्ड में खेला जाने वाला है। वेदर यहाँ का थोड़ा सा रेनी वाला रहेगा तो मैच थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो सकता है। बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहती है, लेकिन बैटिंग वुमेन्स के मैचेस में आप मान के चलना डेढ़ सौ के करीब करीब भी स्कोर बन जाए तो अच्छा स्कोर माना जाता है दोस्तों। इसके अलावा इक्यावन विकेट टोटल गिरे थे पिछले पाँच मैचों में, जिसमें पेसर्स को छब्बीस और स्पिनरों को अट्ठाईस विकेट मिले। जनरली वुमेन्स के मैचेस में स्पिनर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं कंपेरिजन टू पेसर्स, तो ये चीज़ भी आपको हमेशा नोट करना है, ये आपको हमेशा ध्यान में रख रखना है दोस्तों, हमेशा काम में है ये चीज़।
वेन्यू स्टेट देखोगे, इस वेन्यू पे तीन मैचेस जो पिछले खेले गए, चेजिंग टीम ने दो मैच विन करे हैं, पहले बैटिंग करते हुए एक मैच विन करा गया है। इसके अलावा दोस्तों इस वेन्यू पे अगर मेंस के मैचेस देखोगे तो इस मेंस में मैच में नौ मैचों में पहले बैटिंग करते हुए पाँच और बैटिंग सेकंड करते हुए यानी चेस करते हुए चार मैचेस विन करे गए। इस वेन्यू पे दोस्तों वुमेन्स के मैचेस देखोगे, पिछले जो तीन मैचेस खेले गए, सबसे रिसेंट इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका वुमेन का इंटरनेशनल मैच खेला गया था, जिसमें पेसर्स ने आठ विकेट, स्पिनरों ने चार विकेट निकाले थे। लास्ट सेकंड मैच दोस्तों इंग्लैंड और न्यूजीलैंड वुमेन के बीच में खेला गया था, इसमें दोस्तों स्पिनरों को सात विकेट, पेसर्स को छः विकेट मिले थे। और लास्ट थर्ड जो मैच देखोगे इंडिया और इंग्लैंड वुमेन के बीच में खेला गया था, स्पिनरों ने पाँच विकेट, पेसर्स ने तीन विकेट निकाले थे। स्कोर देखोगे दोस्तों तो करीब करीब मान के चलो डेढ़ सौ के करीब का ही औसत स्कोर इस वेन्यू पे निकला था। इसके अलावा दोस्तों पिछले साल दोनों टीमों के बीच में दो हेड टू हेड मैच खेले गए थे, जिसमें स्टेट देखोगे तो इस तरीके से रहा था। सनराइजर ने इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया था और सेंट्रल वुमेन ने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी दोस्तों, सेंट्रल स्पार्क वुमेन ने। सनराइजर वुमेन की बात करें, इनकी टीम इस बार थोड़ी सी मुझे स्ट्रॉन्ग दिख रही है दोस्तों। क्यों दिख रही है? क्योंकि इनकी टीम में डैनवेक निकर आ चुकी है। बट एक चीज़ ध्यान रखना, ये हाईली परसेंट ऑफ सिलेक्टेड वाली प्लेयर है और कैप्टन बहुत से लोगों ने बनाया है। और अगर इनका रिसेंट फॉर्म आपको बताऊं तो बैटिंग में इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है और बॉलिंग भी काफ़ी कम ओवर की कर रही है। सो ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो पहली ऐसी प्लेयर आपको बता दी जिसका परसेंट सिलेक्शन नब्बे परसेंट से ऊपर है, लेकिन आज अपने को इन पर रिस्क लेके चलना है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों स्टीवन ग्रीव्स, इनके बारे में बताऊँ तो ये भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सिलेक्टेड प्लेयर है, इनको भी नब्बे परसेंट लोगों ने ले रखा है, लेकिन ये अच्छी प्लेयर रहने वाली है। होम ग्राउंड पे खेला जा रहा है, इनके ही वेन्यू पे खेला जा रहा है, इंग्लैंड में ही दोस्तों, और ये अच्छी परफॉर्मेंस देती है। और वही डैनवेक निकर की बात करूँ तो ये ओवरसीज़ प्लेयर है, इंग्लैंड सॉरी न्यूजीलैंड से आती हैं, तो ओवरसीज़ प्लेयर दोस्तों मैंने मैक्सिमम टाइम देखा इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं। तो ग्रेस ग्रीवेंस को ज़रूर ट्राई करना, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में, और अच्छे कैप्टन ऑप्शन भी रहेंगी। इसके बाद आती है कोर्डिया ग्रीफिट दोस्तों, ठीक प्लेयर रहेंगी, एवरेज है। मैं आपको लास्ट मैच के लास्ट ईयर के जो मैचेस खेले गए तो उनके भी स्टेट्स दिखाऊंगा ताकि आपको और हेल्प मिल सके अपने प्लेयर्स पिक करने में। मैडी डिविलियर्स का पर्सनल सिलेक्शन नब्बे परसेंट के करीब है दोस्तों, हाईली पर्सनल सिलेक्टेड प्लेयर है, लेकिन पिछले साल इनका इतना अच्छा नहीं गया था, ना ही बैटिंग में और ना ही बॉलिंग में। हमारा करके बात करूँ केवल सत्रह परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, लेकिन काफ़ी डिफरेंशियल रहेंगी, जीएल में ज़रूर ट्राई कर लेना इनको। जो गार्डन की बात करूँ दोस्तों तो ये भी एक अच्छी प्लेयर रहेंगी, ठीक रहेंगी, ज़्यादा अच्छी नहीं। ईबा ग्रे ज़रूर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी, जिनको थोड़ा सा कम लिया गया है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। कैली कैसल के बारे में बताऊँ, चार पाँच परसेंट लोगों ने परसेंट लोगों ने ही इनको लिया है, लेकिन दोस्तों काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस थी, हाईएस्ट विकेट टेकर रही थी पिछले साल की। अफ्ताबा मकसूद दोस्तों, इनका बहुत ही ज़्यादा सिलेक्शन है, लेकिन पिछले साल फ्लॉप गई थी ये। और इसके अलावा कैट कॉपिक इंपॉर्टेंट रह सकती हैं और फ्लो मिलर इतनी कोई खास नहीं रहेंगी दोस्तों। चलिए इनके पिछले साल के आपको परफॉर्मेंस दिखा दूँ, उससे पहले ये देख लो कि दो प्लेयर ऐसी हैं जो कि बेंच पे बैठी हुई हैं, इन दो में से हो सकता है किसी को चांस मिल सकता है। बैटिंग सेक्शन में देखोगे पिछले साल क्या हुआ था दोस्तों, सबसे ज़्यादा रन बनाए थे नाओमी दत्तानी ने, लेकिन ये अभी अवेलेबल नहीं है दोस्तों। Grace Greaves second highest run getter रही थी, जो गार्डन थर्ड पे रही थी। कैली केसल दोस्तों टीम के कैप्टन है, छः मैचों में तिहत्तर बनाए थे, अमारा करके अड़सठ थे, केवल दो मैचेस इन्होंने खेले थे। और कोडिया ग्रिफिट ने सड़सठ रन बनाए थे, बाईस का इनका औसत था। मैडी डिविलियर्स बैटिंग में कुछ खास कर नहीं पाई थी, जिनका पर्सनल सिलेक्शन नब्बे है। बॉलिंग में देखोगे सब दोस्तों सबसे ज़्यादा विकेट किसने निकाले, कैली केसल ने, और इनका पर्सनल सिलेक्शन देखोगे तो आप हैरान हो जाओगे, इनको केवल चार परसेंट लोगों ने ही अपनी टीम में ट्राई करा है। ग्रेस ग्रीविन इंपॉर्टेंट रहेंगी, जैसे कि मैंने बताया बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगी, तो ये एक मस्ट है जिसको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में आप लेके चल सकते हो। दत्तानी अवेलेबल नहीं है, बाकी जो गार्डन ने भी पाँच मैच में पाँच विकेट निकाले थे, मेडी डिविलियर्स को भी पाँच विकेट मिले थे। अफ्तागा जिनका पर्सनल सिलेक्शन करीब सत्तर अस्सी परसेंट है, तीन ही परसेंट तीन ही विकेट निकाल पाई थी पिछले साल। और आगे बढ़ते हैं, इनकी अपन रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं, प्लस ओवरऑल टी ट्वेंटी में क्या रिकॉर्ड है वो भी देख लेते हैं। तो ओवरऑल टी ट्वेंटी में बीस मैचों में पंद्रह विकेट है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, इंपॉर्टेंट रहेंगी, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा उनको ड्रॉप करने की, सेफ है, बिल्कुल लेके चल सकते हो। डैनवेर निकर देख लो दोस्तों, रिसेंटली केवल दो मैचों में बॉलिंग करी है और परफॉर्मेंस इतनी कोई खास रही नहीं है, तो रिस्क इन पर लेना बनता है। ग्रेस ग्रीवेंस का नहीं बता रहा हूँ कि इन पर ज़्यादा रिस्क लीजिएगा, लेकिन इन पर ग्रैंड लीग पर आप ज़रूर रिस्क लेके चलिएगा दोस्तों। तो ये जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हीं चीज़ों के हिसाब से मैं अपनी बीस ग्रैंड लीग की टीम बनाता हूँ और मेरी जो रैंक है दोस्तों आप हर मैच में देख ही सकते हो कितनी ज़बरदस्त आती है। तो वीडियो को स्किप मत किया करो, वीडियो को पूरा ज़रूर देख लिया करो, जो चीज़ बोलता हूँ उसको ध्यान से देखा करो और उस चीज़ को आप चाहो तो अपनी नोटबुक में नोट भी कर लिया करो, ताकि दोस्तों आपको टीम बनाने में हेल्प मिल सके। कोडिया ग्रिफिट दोस्तों ठीक प्लेयर रहेंगी, एवरेज सी प्लेयर रहेंगी, बैटिंग बैट्समैनों पर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, बॉलर्सों पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। रिसेंटली परफॉर्मेंस अच्छी है तो कुछ जीएल टीमों में लेके चल सकते हो। मैडी डिविलियर्स की बात करूँ दोस्तों, स्पिन बॉलिंग करती है, इस वेन्यू पे इनको मदद मिल सकती है, लेके चल सकते हो इनको अपनी टीम में। रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो पिछले दो मैचों में चार विकेट निकाल चुकी हैं, ओवरऑल एक अच्छी है और साथ ही साथ बैटिंग में भी ये कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं दोस्तों। हमारा केयर ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट डिफरेंशियल रहेंगी, लेकिन कम ही ट्राई करना क्योंकि सामने वाली टीम एमी एलन जॉन्स है, सामने वाली विकेट कीपर जो कि काफ़ी ज़्यादा तगड़ी बॉलर है। इसके अलावा दोस्तों जो गार्डन के रिकॉर्ड देख लो, जो गार्डन की रिसेंटली परफॉर्मेंस अच्छी रही है, इन्होंने पिछले दस मैचों में दोस्तों ओवर्स भी डाले हैं, रन भी बनाए हैं और विकेट भी इनको मिला है, तो काफ़ी अच्छे फॉर्म है। परसेंट ऑफ सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है, ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल पिक रहेंगी, बिल्कुल ट्राई करना है। Eva Gray right arm medium bowling करती है, इनकी परफॉर्मेंस देख लो अच्छी है, पिछले दस मैचों में दो बार तीन तीन विकेट और एक बार दो विकेट निकाल चुकी है, सो इनको रोटेशन घुमा सकते हो, अपनी टीमों में लेके चल सकते हो। कैली केसल लास्ट सीजन की हाईएस्ट विकेट टेकर है, पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। आफ्ताबा मकसूद दोस्तों अच्छी प्लेयर है, इस वेन्यू पे इनको काफ़ी मदद मिलने वाली है, तो इनको भी आप अपनी टीमों में ट्राई कर सकते हो, रोटेट कर सकते हो इनको। इसके अलावा कैट कोपेक ये खेलती हुई दिखती है, तो आप इनको भी अपनी टीमों में ट्राई कर सकते हो। इनकी परफॉर्मेंस देखोगे तो एक बार चार विकेट, एक बार तीन विकेट रिसेंटली निकाल के आ रही हैं, इनका भी रोटेशन आप घुमा सकते हो। बाकी फोर मिलर इतनी अच्छी नहीं है, स्कारलेट ह्यूज इंपॉर्टेंट नहीं है, लीसी मैक्लोइड भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है।
सेंट्रल स्पार्क का स्क्वाड देखने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं दोस्तों, ये ऐप अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं करी ज़रूर डाउनलोड करो क्योंकि बहुत ही शानदार ऐप है। डियो मोड आपको यहाँ पर खेलने को मिलता है, ये पांच प्लेयर ऑप्शन में दिए हुए, जो आपको सबसे ज़्यादा बेस्ट लग रहा है उसको अपनी टीम में लेके ज्वाइन करो और जिस पे आपको हाई कॉन्फिडेंस है उसको पहले से ले लो दोस्तों, ताकि आपके ओपोनेंट के पास चूज़ करने के लिए केवल चार ऑप्शन बचे, जो बेस्ट है उसको ऑलरेडी आप लेके चलो तो आपके विनिंग चांसेस में काफ़ी ज़्यादा हाई रहेंगे। अगर दोस्तों स्मॉल लीग में आप लॉस कर रहे हो तो एक बार आपको इस ऐप को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इस ऐप की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। प्लस यहाँ पर अगर आप स्मॉल लीग की भी एंट्री फी देखोगे तो बहुत ही कम एंट्री फी है दोस्तों, कंपेरिजन टू dream11 बहुत कम एंट्री फी है, कम कॉम्पिटिशन है, तो ईजिली आप हाई इसमें विनिंग कर सकते हो। तो एक बार इस ऐप को आपको ज़रूर ट्राई करना है। अगर आपने अभी तक इस ऐप को ट्राई नहीं करा हो तो इसकी जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सेंट्रल स्पार्क की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं क्या इनकी लाइनअप रहने वाली है। ईवा जोन्स ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, टीम के कैप्टन है एवी फ्रीवॉन के साथ। एमी एलन जोन्स हो सकता है टू डाउन पे भी बैटिंग करते हुए दिखें, बट मोस्टली अभी इनकी बैटिंग लाइनअप के हिसाब से वन डाउन पे मैंने मेंशन कर रखा है। एरिन बर्न्स काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, बॉलिंग बैटिंग दोनों में तगड़ा परफॉर्मेंस दे के आ रही है, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगी grand league point of view से। एमी कैम्पबेल है दोस्तों, एमिली आर्नोट है जिन्होंने लास्ट सीजन ठीक परफॉर्मेंस दिया था। कैटी जॉर्ज है, अच्छी प्लेयर रहेंगी। इसी वोंग है, पेसर है, प्लस हिटिंग भी कर लेती है। हना बेकर दोस्तों रिसेंटली अच्छा करके आ रही है। इसके अलावा जॉर्जिया डेविस और ग्रेस पॉट्स, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली हैं दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पर पिछले साल की परफॉर्मेंस इनके देख लेते हैं। तो यहाँ पर Amy Ellen Jones highest run getter रही थी, विकेट कीपिंग में एकदम सेफेस्ट ऑप्शन रहने वाली है और ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा। बीस टीम बना रहे हो तो सत्रह या सोलह टीमों में आपकी टीम में ये रख लेना, बाकी कुछ टीमों में अमाला केर को आप ट्राई कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा एलवी जोन्स की बात करें दोस्तों, इन्होंने भी अच्छा खासा स्कोर कर रखा है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। ए फ्री वोन काफ़ी डिफरेंशियल रहेंगी, जीएल में ज़रूर ट्राई करना। इसी वोंग मस्ट have रहती है क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों का एडवांटेज देती है। हालांकि बैटिंग में दोस्तों कभी कभार ही एक आध मैच में ऐसा रहेगा जिसमें अच्छा स्कोर करके जाएंगे, अदरवाइज बैटिंग में इतना इनको मौका नहीं मिल पाता है। बाकी एमिली आर्लोट वगैरह देख सकते हो, एक कैम्पेबल देख सकते हो, कुछ खास पिछले साल भी नहीं करा था और एवरेज इनकी परफॉर्मेंस रही थी। बॉलिंग में देखोगे दोस्तों तो जो मैंने आपको प्लेयर बताया था वो प्लेयर रहेंगी दोस्तों जी पॉट्स। इनका पर्सनल सिलेक्शन देखो कितना है, अभी चार परसेंट के करीब सिलेक्शन है इनका। और इन्होंने दोस्तों कितने विकेट निकाले थे पिछले साल, सात ओवर में छब्बीस ओवर की गेंदबाजी करते हुए बारह विकेट निकाले थे। तो इसी प्लेयर के बारे में आपको बता रहा था। इसके अलावा सामने वाली टीम से भी दोस्तों कैली कैली कैसल निकली थी जो कि बहुत ही कम सिलेक्टेड है, लेकिन विकेट काफ़ी अच्छे निकाले थे। तो इसीलिए दोस्तों वीडियो देखोगे तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपको पता पड़ सकेंगे और ग्रैंड लीग में आप अच्छा कर पाओगे। एमिली आर्लोट आठ मैचों में नौ विकेट, ईसी वोंग की भी अच्छी परफॉर्मेंस थी, हना बेकर ने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको आपको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना है। सेंट्रल स्पार्क की तरफ से अगर बात करें दोस्तों तो एमी एलन जोन्स का, सॉरी एलवी जोन्स का काफ़ी तगड़ा फॉर्म चल रहा है। इनकी परफॉर्मेंस देखो रिसेंटली पिछले चार पाँच मैचों में बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखी है। कैप्टन के लिए काफ़ी तगड़े ऑप्शन रहने वाली है, इस मैच में ज़रूर ट्राई कर सकते हो आप। एवी फ्रीवॉन की बात करूँ तो ठीक प्लेयर रहती है, एवरेज सी परफॉर्मेंस इनकी रहती है, लेकिन इस साल अभी फॉर्म अच्छा चल रहा है। तो जीएल टीमों में कुछ टीमों में रोटेट कर सकते हो। Amy Ellen Jones wicket keeping में मस्ट have रहेंगी, स्मॉल लीग में काफ़ी सेफ पिक रहने वाली है। एरिन बर्न्स का परफॉर्मेंस देखो दोस्तों, रिसेंटली पाँच विकेट प्लस चार विकेट और रन भी बनाए हैं इन्होंने।
तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है और ग्रैंड लीग में कैप्टन इनको ज़रूर ट्राई करना है आपको। एम ए कैम्पबेल ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे, जीएल में कुछ टीमों में लेके चल सकते हो। डवीना परवीन के मुझे नहीं लगता मौका मिलेगा। इसके अलावा एमिली आर्लोट है दोस्तों, इनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी रही है और अच्छे विकेट निकाल के जाती हैं, तो ये भी एक अच्छी और सेफ पिक रहेंगी। कैटी जॉर्ज की परफॉर्मेंस देख लो, पिछले तीन मैचों में तीन विकेट निकाल चुकी हैं और चार मैचों में पाँच विकेट निकाल चुकी हैं, तो ठीक प्लेयर रहेंगे, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, रोटेशन घुमा सकते हो इनके साथ। ईवी जोन्स सॉरी ईसी वोंग, ये भी अच्छी प्लेयर है, विकेट टेकर बॉलर है, बिल्कुल इनको आप लेके चल सकते हो। जॉर्जिया डेविस का फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है दोस्तों, रिसेंटली परफॉर्मेंस देखो बहुत तगड़ी है, कैप्टन के लिए काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है इस मैच में, तो ज़रूर ट्राई कर लेना। हालांकि इनका पर्सनल सिलेक्शन भी वैसे भी कैप्टन के लिए हाई है दोस्तों, सॉरी इनका पर्सनल सिलेक्शन वैसे भी हाई है। ग्रे स्पोर्ट्स का ज़रूर बहुत कम सिलेक्शन है, केवल चार परसेंट है, लेकिन लास्ट सीजन के हाईएस्ट विकेट टेकर रही है। सो ये ग्रैंड लीग में मस्ट पिक रहने वाली है और इनको आपको ज़रूर ट्राई करना है। हाना बेकर का भी दोस्तों करीब सत्रह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है रिसेंटली और ये भी एक तगड़ी ऑप्शन रहने वाली है ग्रैंड लीग के लिए, तो इनको भी आप रोटेशन घुमा सकते हो। सो टीम देखने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बता दूं जिनका पर्सनल सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन ग्रैंड लीग में अच्छे पिक रहने वाले हैं। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में अमाला केर, इनका पर्सनल सिलेक्शन सत्रह है और इनको आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों। पिछला साल अच्छा गया था, दो मैचों में इन्होंने अड़सठ रन बनाए थे। बाई चांस अगर दोस्तों एमिली एलन जोन्स अगर फ्लॉप होती हैं तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगी, अदरवाइज एमी एलन जोन्स एकदम सेफ और सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाली है। कैटी जॉर्ज रिसेंटली अच्छा करके आ रही है, बहुत ही कम सिलेक्टेड है दोस्तों। इनका मैं आपको पर्सनल सिलेक्शन भी बताता हूँ कितना है दोस्तों, ताकि आपको और ज़्यादा आइडिया लग सके, ठीक है। तीन परसेंट लोगों ने इनको ले रखा है और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रिसेंटली आई है, ज़रूर ट्राई कर लेना। जो गार्डन दोस्तों, इनको भी ज़रूर ट्राई करना, ग्रैंड लीग में रोटेट करना, सारी टीमों में नहीं कुछ टीमों में ज़रूर ट्राई करना। मतलब ये ऐसी प्लेयर अगर आप बीस टीम बना रहे हो तो छः से सात टीमों में आप इनको ईजिली अपनी टीमों में लेके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में आओ, हना बेकर दोस्तों ये अच्छी रहेंगी, अगर बीस में टीम बना रहे हो तो दस टीमों में इनको ले सकते हो। कैली कैसल की बात करूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी, टीम की कैप्टन है दोस्तों, ध्यान रखना। चार परसेंट सिलेक्शन है लेकिन टीम की कैप्टन है ये, ठीक है। और पिछले साल हाईएस्ट विकेट टेकर ये रही थी, चार ही परसेंट सिलेक्शन है, ज़रूर ग्रैंड लीग में ट्राई करना। जी पोर्ट्स दोस्तों पाँच परसेंट सिलेक्शन है, हाईएस्ट विकेट टेकर थी, सात मैचों में बारह विकेट निकाले थे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी, ग्रैंड लीग खेल रहे हो ज़रूर ट्राई कर लेना। सी कोपेक दोस्तों दो परसेंट सिलेक्शन है, अच्छी परफॉर्मेंस रिसेंटली आई है, अगर इनको टीम मौका देती है तो इनको भी ट्राई करना है। तो ये सात प्लेयर ऐसे हैं जिनको ज़रूर ट्राई करना है। मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि आपको सात ऐसे प्लेयर बताऊंगा जो कि आपको ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक दिलवा सकते हैं, तो वो ये सात प्लेयर रहने वाले हैं। दोस्तों इस मैच में मैं स्मॉल लीग नहीं खेलूंगा, ग्रैंड लीग की आपको टीम बता रहा हूँ। एक टीम मेरी ये रहने वाली है ग्रैंड लीग की, बाकी टीम आप अपने हिसाब से बनाइए क्योंकि सारी चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर मैं आपको जीएल की टीम और मेरी बताने लग गया तो आप दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन रहेगा, लोग क्या करेंगे सीधे सीधे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, वीडियो को नहीं देखते हैं। इस कारण से दोस्तों मैं अपनी टीम और नहीं बताता हूँ, ज़्यादा टीम शेयर भी नहीं करता हूँ टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। तो आपको एक आइडिया दे देता हूँ कि आप खुद से टीम बना सको और कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपको अपडेट कर देता हूँ, तो इसलिए वीडियो को पूरा देख लिया करो। जो लोग वीडियो को पूरा देखेंगे वो डेफिनेटली अच्छा करेंगे ग्रैंड लीग में, और जो नहीं देखेंगे स्किप करके देखेंगे उनको दोस्तों ग्रैंड लीग में ज्वाइन भी करेंगे तो लॉस ही होने वाला है।
आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको वीडियो सच में अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो, क्योंकि इस तरीके के डोमेस्टिक वीडियो कोई भी कवर नहीं करता है, केवल आप लोगों के लिए मैं कवर करता हूँ, क्योंकि इनमें विनिंग चांसेस ग्रैंड लीग के काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं दोस्तों। और यूट्यूब चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो, सब्सक्राइब नहीं करा हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना फाइनल अपडेट के लिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे जैसे ही वीडियो अपलोड हो।